ओके, तो network nuggets में मैं कुलदीप एक बार फिर से आप सबका स्वागत करता हूं। और इस वाली सीरीज़ में, इस एक playlist में हम कुछ बातें करने वाले हैं। बहुत एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है और टॉपिक तो क्या है, खैर एक आ, मेरा बहुत टाइम से कंसर्न था कि मैं कुछ ऐसा करूं जो मैंने प्रॉब्लम्स फेस की हैं अपने अर्ली करियर में नेटवर्किंग के दौरान। लाइक like, जब मैं सीख रहा था networking C C N A and all, तो ठीक है या लाइक कि हम सब थ्योरी पढ़ते हैं, थोड़ा बहुत लैब कर लिया हमने जी एन एस थ्री में और पैकेट ट्रेसर में, लेकिन थोड़ा सा एक मन में डाउट रहता है कि करेंगे क्या। लाइक ये जो थियोरी है इतना सीख लिया है हमने, ओके सी सी एन ए भी कर लिया है, मान लीजिए बहुत सारे लोग तो ऐसे भी हैं जो सर्टिफाइड भी हो गए हैं, पर करेंगे क्या इस नॉलेज के साथ? जब जॉब कर रहे होंगे तो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या मिलेंगी, काम क्या करने को मिलेगा, ठीक है। तो एक तो ये वाला कंसर्न हमेशा से रहता है। दूसरा एक वो जो प्रैक्टिकल एक्सपोजर बोलते हैं ना जिसको, कि भाई इंडस्ट्री के अंदर का जो नेटवर्क है और पैकेट ट्रेसर जी एन एस थ्री के अंदर का जो नेटवर्क है, क्या डिफरेंसेस है, क्या सिमिलैरिटीज़ है, यहाँ पे की हुई लैब्स वहाँ पे कितना फ़ायदा पहुँचाती हैं, और कौन से ऐसे रियल टाइम एनवायरनमेंट्स हैं, रियल टाइम सिनेरियोज हैं जो हम कभी डिस्कस ही नहीं करते हैं सी सी एन ए और इन सब थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट्स के अंदर। तो आपने पहले भी मेरी कुछ videos देखी होंगी प्रोजेक्ट्स वाली, जो हमने एक प्रोजेक्ट बनाया था कैंपस एरिया नेटवर्क का, वहाँ पे बहुत सारी चीज़ें मैंने ऐसी डिस्कस की थी जिसमें हमने डिस-, आ, की थी बातें कि जो सी सी एन ए में नहीं सिखाता है कोई, ठीक है। एक तो वो हुआ। दूसरा, अब थोड़ा सा, आ, एक दूसरी चीज़ इंक्लूड करने वाले हैं कि प्रोजेक्ट्स जो बनते हैं, जैसे मान लीजिए अगर आप, आ, कुछ ऐसे किसी कंपनी में जाएं जहाँ पे प्रोजेक्ट बेस्ड काम होते हो, मान लो आपको किसी प्रोजेक्ट के लिए हायर किया गया है और उस पर्टिकुलर लोकेशन पे आपको भेज दिया जाए और वहाँ पे अगर आपको इस तरह का काम करने को मिले तो क्या-क्या असेसमेंट और क्या-क्या डिज़ाइन, डॉक्यूमेंटेशन, कौन सी कौन सी कंसिडरेशंस हैं जो आपको दिमाग में रखनी होती हैं। तो पहली चीज़ तो ये होगी। दूसरा ये है कि ये वाली videos देखने के लिए, खैर सी सी एन ए अगर आपने किया है तो that's great, तो उससे तो ऊपर कुछ है नहीं। अदरवाइज बेसिक नेटवर्किंग की नॉलेज आपको होनी चाहिए, लाइक I P क्या है और ओ एस आई मॉडल क्या है, नेटवर्क डिवाइसेस क्या है, कैसे काम करते हैं, तो ये सब कुछ आपको पता रहना चाहिए। इंटरनेट कैसे काम करता है, internet connections and all, broadband और ये सब कुछ। <clears throat> तो ठीक है, तो अगर आप नए हैं हमारे चैनल पे तो सब्सक्राइब करिए ऐसी अनेकों videos के लिए, ऐसे अनेकों कॉन्सेप्ट्स के लिए, C C N A, C C N P, C C I की ट्रेनिंग्स के लिए, M P L S, B G P, O S P F, S T P, like thousands of concepts हम जो है यहाँ पे लगातार अपडेट करते रहेंगे। और यस, बेल आइकॉन को भी ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारी जो videos हैं नए नए, जैसे जो मैं playlist बनाता, मुझे बहुत क्रेज़ रहता है ऐसे नई नई playlist स्टार्ट करने का, तो ताकि आपके पास वो पहले पहुंच पाएँ और आप उनको रेगुलर देख पाएँ। तो आज की इस playlist में चलिए हम बात करते हैं कि network design कैसे करें, ठीक है। तो पहली जो वीडियो रखने वाले हैं हम इस वाले, जैसे आप देख सकते हैं द ना, नाम क्या है यहाँ पे हमने जो रखा है, That is designing a professional small home office network. तो या तो आपका कोई छोटा मोटा नेटवर्क है जो आप घर पे ही, जैसे वर्क फ्रॉम होम का क्रेज़ है आजकल, ज़रूरत भी है, खैर सिर्फ क्रेज़ तो नहीं हम बोलेंगे, तो उस ज़रूरत को कैसे पूरा कर सकते हैं, घर पे ही कैसे एक प्रोफेशनल लुकिंग नेटवर्क आप बना सकते हैं, ठीक है। और या फिर अगर आपका कोई छोटा मोटा ऑफिस भी है जिसमें 10 20 50 यूज़र हैं, तो वहाँ का अगर आपको network design करना है तो आप कैसे कर सकते हैं। तो yes, these are my contact links. आप हमें टेलीग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं और यूट्यूब पे तो खैर हम जुड़े हुए ही हैं, फेसबुक पे, लिंक्डइन पे ईमेल कर सकते हैं आप मुझे अगर कोई कंसर्न है किसी टॉपिक पे आप चाहते हैं कि हम वीडियो बनाएं, तो एक्स वाई जेड जो भी वजह हो आप हमें ज़रूर लिखिए। तो आपके जो फीडबैक्स हैं, आपके जो कमेंट्स हैं और आपकी जो लाइक इनकरेजमेंट है वो बहुत बहुत वैल्यूएबल है हमारे लिए, रियली। यही ड्राइविंग फैक्टर है यार मेरा तो, बस आपकी तरफ से जो मुझे इनपुट मिलती है और उसी के थ्रू मैं आज तक ये छः सात महीने का जो सफ़र है उसी के बेस पे चल रहा है। आगे भी देखते हैं कब तक कंटिन्यू करते हैं। This video series will cover the following days. So ये तीन तो मैंने अभी फ़िलहाल के लिए रखे हैं, जो इस मंथ में मैं पूरा ट्राई करूंगा कि ये तीन प्रोजेक्ट सीरीज में मैं डाल सकूं, ये तीन वीडियोस मैं बना सकूं एटलीस्ट इस मंथ में। बट वो डिपेंड करेगा कि यार कितना टाइम मिलता है ना, पर बनाऊंगा ज़रूर, ये पक्का है, ठीक है। तो प्रीरिक्विजिट मैंने आपको बता दिया, CCNA हो तो वेल एंड गुड, अदरवाइज आपको आईपी की नॉलेज, आपको OSI का पता रहे और आपको नेटवर्क डिवाइसेस वगैरह कैसे काम करते हैं ये सब पता रहे। पैकेट ट्रेसर का यूज़ करेंगे, ठीक है, कोई ज़्यादा बड़ा इसमें मैं, अच्छा ये चीज़ थोड़ा सा ज़रूर ध्यान रखिएगा, मैं शुरू करने से पहले आपको बता दूं <clears throat> कि जो मेरा मेन एम है इस वाली वीडियो से ना और इस वाली सीरीज से स्पेशली, वो आपको लाइक कोई configuration बताना और लाइक ऐसा कुछ नहीं है कि भाई आपको मैं डिवाइस configuration करके दे दूं, नहीं, मैं यहाँ पे सिर्फ आपको उन चीज़ों से अवगत कराना चाह रहा हूँ जो अल्टीमेटली आपको फेस करनी है जब आप अपना करियर स्टार्ट कर रहे हैं या फिर जब करियर के आगे आप ग्रो करेंगे। और भी तो बहुत सा मुझे बहुत दुख होता है ये जान के, और मैं भी उनमें से ही एक था भाई, अब क्या छुपाना है, जब स्टार्ट किया था करियर तो लिटरली कोई आइडिया ही नहीं था, और इसीलिए अब ये क्रेज़ भी है कि यार ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक अपनी आवाज़, अपनी बात पहुंचा पाऊँ कि ताकि लोगों को वो फेस ना करना पड़े। क्योंकि हमेशा जब भी आप देखेंगे ना कोई स्टार्टअप का या फिर कोई भी बिजनेस का, वो हमेशा एक मोटिव क्या होता है, प्रॉब्लम सॉल्व करना। तो मेरी ये जो प्रॉब्लम थी मैंने फेस की थी, और मैं चाहता हूँ कि और कुछ लोग अगर मैं हेल्प कर पाऊँ किसी को तो यार वो that will be like awesome thing for me, मेरे लिए तो बहुत ज़बरदस्त होगा वो। इसीलिए मैं हमेशा बोलता हूँ कि कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपकी क्या प्रॉब्लम सॉल्व हुई, आपको कैसे मैं हेल्प कर पाया। तो बहुत सारे लोग जब मेल करते हैं और चैनल पे कमेंट्स डालते हैं तो रियली वो यूट्यूब की जो मोनेटाइजेशन है ना उससे भी ज़्यादा अच्छा लगता है कि जब वो कमेंट्स मिलते हैं तो डॉलर और वो सब तो अलग ही है। खैर अभी तक तो हमने कोई डॉलर का ऐसा कुछ किया भी नहीं है, मोनेटाइजेशन पता नहीं कब ऑन करेंगे नहीं करेंगे हम। और yes, there is a good news, thank you you all of you guys कि हम मोनेटाइजेशन के लिए खैर एलिजिबल हो गए हैं, ठीक है। तो really I am really touched by your huge feedback and like support throughout these six months. तो देखते हैं, चलिए वो एक अलग बात है, कभी करेंगे किसी और वीडियो में बात। चलिए ठीक है, स्टार्ट करते हैं। इस वाली वीडियो में हम क्या बात करने वाले हैं, एक तो डिज़ाइन प्रिंसिपल्स आपको कौन से फॉलो करने जब भी आप कोई नेटवर्क बना रहे हैं, ठीक है, कौन से कौन से पैरामीटर हैं जो अफेक्ट करेंगे आपके डिज़ाइंस को, ओके। तो इंटरनेट कनेक्शन कौन सा आपके लिए सही रहेगा आपके नेटवर्क के हिसाब से, ठीक है, केबलिंग कैसे चूज़ करें आप, और आप वायर्ड नेटवर्क रखें या वायरलेस कौन सा अच्छा है, टॉप टू बॉटम और बॉटम टू अप वो अप्रोच यूज़ करें network designing की तो कौन सा अच्छा है। आपकी सिक्योरिटी सबसे बड़ा आज के टाइम पे देखिए सिक्योरिटी का बहुत बड़ा मामला है। पहले क्या होता था, आपने सिंपल एक पासवर्ड वन टू थ्री रख दिया तो बहुत थी आपके लिए सिक्योरिटी, वही सिक्योरिटी का मतलब ही पासवर्ड होता था पहले। आजकल ऐसा नहीं है भाई, आजकल बहुत सारी चीज़ें फॉलो करनी पड़ती हैं, ठीक है। तो ये सब कुछ बातें करेंगे, तो चलिए राइट अवे स्टार्ट करते हैं। So designing a professional small home office network. तो कंडीशन यहाँ पे एनवायरनमेंट क्या है, सिनेरियो क्या है कि आप एक होम बिजनेस रन कर रहे हैं अपने ही घर में, किसी बेसमेंट में हो सकता है आपका छोटा मोटा ऑफिस है, आपका कोई एम्प्टी रूम पड़ा है वहाँ पे आपने अपना सेटअप रख लिया, कुछ एम्प्लॉयज़ आपके पास हैं, ठीक है, जैसे हमने यहाँ पे एग्जांपल लिया है दो एम्प्लॉयज़ का, ओके, जो आपके घर के ही ऑफिस से काम कर रहे हैं और कभी-कभी उनको क्लाइंट की लोकेशन पे भी जाना पड़ता है। मान लीजिए आपका ग्राफिक डिजाइनिंग का काम है, ठीक है, तो ये हो सकता है। तो जब वो बाहर होते हैं तो लैपटॉप यूज़ करेंगे जो आपके एम्प्लॉयज़ हैं, और जब वो ऑफिस में है तो वो डेस्कटॉप यूज़ करते हैं। तो आपके पास दो एम्प्लॉयज़, इट मीन्स दो डेस्कटॉप रहेंगे और दो आपके पास लैपटॉप रहेंगे। एक आप खुद हैं, कई बार आप प्रोजेक्ट्स पे भी काम करते हैं एक साथ, तो टोटल कितने लोग हैं, पाँच लोग हैं, ठीक है। <clears throat> तो तीन डेस्कटॉप हुए और दो लैपटॉप हुए, तीसरा डेस्कटॉप किसका, आपका। तो प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं, आपको एक फाइल सर्वर भी चाहिए। फाइल सर्वर क्यों? क्योंकि ग्राफिक डिजाइनिंग का काम है मान लीजिए, या और भी कोई एक्स वाई जेड काम है, तो आपको एक सर्वर चाहिए जहां पे आपके तीनों जो डेस्कटॉप लगे हैं वो एक साथ वहां से फाइल शेयर कर सके, राइट। ऐसा नहीं है कि भाई यहाँ पे ये अपना डेटा अलग रखेगा, ये अलग रखे, नहीं, सर्वर होते इसलिए फाइल सर्वर कि वहाँ पे कॉमन डेटा रखा और जिसको जरूरत पड़े वो उधर से उठा ले और यूज़ कर ले, एडिट कर ले, या फिर जो भी आप करना चाहते हैं। और आपको एक क्या चाहिएगा, इंटरनेट का कनेक्शन चाहिए होगा, ठीक है, मेल वगैरह करनी है आपको, ठीक है, या कुछ भी डाउनलोड अपलोड जो भी रहेगा आपका। तो ये है आपका एक सिनेरियो। सबसे पहले बात करते हैं डिज़ाइन चॉइस में कि आपको इंटरनेट का एक्सेस, जो इंटरनेट कनेक्शन लेंगे वो कौन सा लेंगे। तो अब थोड़ा सा ज़रूरत को समझते हैं। आपको जो इंटरनेट है, कोई ऐसा मेजर वो नहीं है कि भाई आपको कोई कोई डेडिकेटेड टास्क ऐसा नहीं है कि भाई जो आपको इंटरनेट से ही होना हो, कि अगर इंटरनेट होगा तो आपकी कंपनी रन कर पाएगी, अदरवाइज नहीं कर पाएगी, ऐसा कुछ नहीं है। तो अगर आपका ठीक ठाक इंटरनेट कनेक्शन भी होगा तो चलेगा। बैकअप का कनेक्शन लिंक आप रखेंगे, नहीं भी रखेंगे तब भी कोई दिक्कत नहीं है। बैकअप मतलब कि आपने एक इंटरनेट कनेक्शन लिया और ये फेल हुआ तो आपको इंटरनेट 24 घंटे चाहिए, तो आपको एक और राउटर, एक और कनेक्शन चाहिए। तो यहाँ पे आपको इस सिनेरियो में ऐसा कोई नहीं। अगले प्रोजेक्ट्स में हम बात करेंगे कि यस, जो आपका थोड़े बड़े ऑफिसेज रहेंगे जहाँ पे आपको ट्वेंटी फोर कनेक्टिविटी चाहिए या फिर ट्वेंटी फोर सेवन ना चाहिए हो, जब तक आपको आठ या दस घंटे चाहिए वहाँ पे अनइंटरप्टेड लगातार इंटरनेट चाहिए, तो वहाँ पे हम बात करेंगे बैकअप और वो सब की। अच्छा, अब इंटरनेट कनेक्शन कौन से कौन से अवेलेबल हो सकते हैं? जैसे अगर मैं थोड़ा महंगे से बात करूँ तो लीज लाइन है ऐसे इंटरनेट कनेक्शन जो आईएसपी से डायरेक्ट कस्टमर तक आते हैं सिंगल लाइन, तो ये बहुत महंगे पड़ते हैं, पाँच आठ दस हज़ार रुपये पर मंथ का खर्चा आता है, तो हमारे लिए इसका कोई लाइक यूज़ नहीं है। सैटेलाइट बहुत डिले होता है और हमारे लिए इसका भी अगेन कोई यूज़ नहीं है। सैटेलाइट होते हैं ऐसे एरियाज जहाँ पे वायर्ड नेटवर्क्स अवेलेबल ना हो। डीएसएल और केबल मॉडम आई थिंक ये हमारे लिए परफेक्ट चॉइस है। जो भी आप डी लिंक के, टीपी लिंक के, एयरटेल और ये सबसे इंटरनेट के कनेक्शन लेते हैं, आपको आपको या तो मिलता है केबल जो कोएक्स की लाइन लगती है उसमें, या फिर आपको डीएसएल, ज़्यादातर डीएसएल मिलता है। आजकल अगर आप देखेंगे बहुत अवेलेबल आपको चीप लेवल पे बहुत ही कम पैसे में और काफ़ी अच्छी अच्छी चॉइसेस आपके पास। हाथवे, जैसे मैं आ, किसी का नाम नहीं लूँगा पर्टिकुलरली, बट यस कोई एयरटेल का है, कोई हैथवे का यूज़ करता है, और कोई आपका एम टी एन एल है, कोई I don't know, और कितनी सारी आपके एरियाज़ में अवेलेबल हैं। स्पेक्ट्रानेट है जैसे हम दिल्ली की बात करें, और यस बहुत सारे एक्स वाई जेड एग्जाम्पल्स हैं। आप देखिए आपके हिसाब से कौन सा सही है, वहाँ पे पर मंथ का आपको पैकेज लेना है, पर ईयर का पैकेज लेना है, और यस उसके हिसाब से कोई भी एक डीएसएल आप प्रेफर कर लीजिए। या फिर आप जैसे आजकल देखेंगे गिग फाइबर है, आपका हज़ार एम बी पी एस मिलता है, कहने को तो खैर हज़ार एम बी पी एस ही है, पर वो भी आप प्रेफर कर सकते हैं, जिसमें आपको डायरेक्टली ना तो मिलती कोएक्स केबल, ना आपको मिलता है आर जे फोर्टी फाइव, आपका जो राउटर पे पोर्ट आता है डायरेक्ट कौन सा आएगा, आपको फाइबर मिलेगा, तो आप वो भी प्रेफर कर सकते हैं। So that's up to you. तो हमें कोई ज़्यादा बस याद रखने वाली बात क्या है, हैवी ड्यूटी इंटरनेट कनेक्शन नहीं चाहिए हमें यहाँ पे, ठीक है। नॉर्मल जो आपके गली मोहल्ले में, अगर आप सी सी एन ए की वीडियोस हमारी पूरी देख चुके हैं ना, उसमें कुछ एक वीडियोस है आईपी एड्रेसिंग में, हमने थ्री टीयर आर्किटेक्चर की बात की थी कि आईपी कैसे असाइन होता है, उसी के बेस पे हमने आईएसपीज की बात की थी, टीयर वन आईएसपी, फिर टीयर टू आईएसपीज, फिर टीयर थ्री जो आपके गली मोहल्ले वाली है, जैसे तिकोना है दिल्ली में। तो आप किसी से भी अपना इंटरनेट कनेक्शन ले सकते हैं, बहुत चीप रेट पे आपको इजीली मिल जाएगा। तो आई होप मैं बहुत बोल चुका हूँ इंटरनेट के कनेक्शन के ऊपर। तो अभी बात करते हैं प्राइवेट नेटवर्क की। <clears throat> तो यस, तो ये देख लीजिए जो इंटरनेट कनेक्शन आप किस किस चीज़ों पे डिपेंड करता है, ठीक है। वायर्ड रखेंगे अपने नेटवर्क को या वायरलेस रखना पसंद करेंगे? तो वायर्ड के बारे में तो हमेशा है भाई, देखिए सिक्योर है सबसे ज़्यादा और उसकी परफॉर्मेंस भी आपको फास्ट मिलती है इन कंपैरिजन टू वायरलेस। खैर आजकल तो वायरलेस में भी आपको अच्छी स्पीड मिल जाती है, पर कोई जवाब नहीं आपकी वायर्ड, जब तक आपका काम चले तो मैं बोलता हूँ कि भाई वायर्ड नेटवर्क ही प्रेफर करिए आप। लेकिन जब आपको चाहिए कन्वीनियंस, आपको चाहिए मोबिलिटी, आपको मोबाइल पे कुछ काम करना है या फिर लैपटॉप ऐसी एरियाज में लेके जाना है जहाँ पे वायर पॉसिबल नहीं है, तो उस एरिया में आप क्या कर सकते हैं, स्पेशली लैपटॉप पे काम करने के लिए लोग प्रेफर करते हैं वायरलेस, राइट। <clears throat> तो ओके, वो भी हो सकता है। और आजकल तो जो आपको घर पे इंटरनेट वाले राउटर्स वगैरह मिलते हैं, और जो प्रोफेशनल ना हो, सिर्फ आपको होम राउटर्स चाहिए, तो उनमें तो वाईफाई आता ही आता है। अच्छा, अब केबल्स की बात करें अगर हम, तो फाइबर ऑप्टिक एक आपके पास चॉइस है और एक आपके पास ट्विस्टेड पेयर है। तो फाइबर ऑप्टिक के अपने फ़ायदे हैं, पर यहाँ पे इस तरह के छोटे नेटवर्क में हमें फाइबर रखने का कोई लाइक ऐसा बेनिफिट होने वाला नहीं है, राइट। तो हम क्या बात करेंगे इसमें, हम फाइबर को हमेशा प्रेफर करते हैं बड़े रिडंडेंसी वाले नेटवर्क्स के अंदर। तो फिलहाल हमारा ट्विस्टेड पेयर से काम इजीली चल जाने वाला है। ट्विस्टेड पेयर गूगल पे करिए, आप गूगल पे जाइए, आप देखेंगे कि जो आप ईथरनेट केबल्स हैं कैट फाइव आपकी हंड्रेड एम बी पी एस वाली, आपकी थाउजेंड एम बी पी एस वाली, cat five, cat five E, cat six, cat five काफ़ी है आपके लिए अगर मैं बात करूँ। और लेकिन आपको थोड़ा फास्ट चाहिए कि भाई मेरा सर्वर के साथ कनेक्शन अच्छा रहे, जब भी मैं कुछ डाउनलोड या अपलोड करूँ मेरे इंटरनल सर्वर से तो स्पीड अच्छी आए, तो आप वन जी बी पी एस भी ले सकते हैं। कैट सिक्स ले लीजिए या कैट फाइव ई ले लीजिए आप, ठीक है। तो कैट केबल के नाम से जाना जाता है। अगर आप सी सी एन ए वगैरह कर चुके हैं तो आपको पता होगा ट्विस्टेड पेयर के बारे में। और अगर आपको नहीं पता है आप गूगल करिए, गूगल पे जाइए, आपको लगेगा अंदाज़ा, आप लिखिए वहाँ पे कि twisted pair cat five cable, और वो आपको फीट के हिसाब से, मीटर के हिसाब से मिल जाएगी। आप देखिए आपके घर में कितनी रिक्वायरमेंट, आपको हंड्रेड मीटर चाहिए, आपको टू हंड्रेड मीटर चाहिए, कितनी लोकेशन है, आपका जो स्विच है, जो आपका राउटर है, वहाँ से आपके डिवाइसेस की, डेस्कटॉप की कितनी डिस्टेंस है, उसके बेसिस पे आप देख सकते हैं। और एक और चीज़ जो आपको याद रखनी है, जब भी आप ट्विस्टेड पेयर केबल खरीदते हैं तो ट्विस्टेड पेयर केबल एक स्विच और पीसी के बीच में हंड्रेड मीटर से ज़्यादा नहीं जा सकती। Twisted pair cable pricing in Delhi, अगर मैं यहाँ पे ऐसे लिखूँ तो आपको पूरे बंडल्स मिलेंगे, आप देख लीजिए आपको कैट फाइव ई लेना है या फिर कैट फाइव लेना है, ठीक। तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा डीलर ट्रेडर, बहुत सारे नंबर मिलेंगे, आप फ़ोन करके पूछ लीजिए। मार्केट में जाने का टाइम मिलता है तो आप मार्केट से पता कर लीजिए। आपको बस ध्यान रखने वाली बात क्या है, तो मैं थोड़ा सा आपको बताता हूँ पैकेट ट्रेसर में कि अगर ये आपने ले लिया है एक router, like this is your router, और मान लीजिए एक्स वाई जेड कोई भी आपने इंटरनेट का कनेक्शन ले लिया है और वो आपका कनेक्शन है यहाँ पे। अब अगर आप ट्विस्टेड पेयर यूज़ कर रहे हैं और अभी आपको कोई ज़रूरी नहीं है कि भाई आप एक सेपरेट स्विच खरीदें, इसमें भी चार पोर्ट आपको मिलेंगे ही। तो अगर आप देखेंगे चार दो छः ऐसे पोर्ट मिलते हैं जनरली, इसमें मेरे पास चार पोर्ट है। पर आप लेकिन और थोड़ी फंक्शनैलिटी ऐड करना चाहते हैं तो आप क्या करिए, कोई बारह पोर्ट का सोलह पोर्ट का स्विच लगाइए और सेपरेट कर दीजिए अपने अंदर के नेटवर्क को। और यहाँ पे आप रख सकते हैं अपना सर्वर और यहाँ पे आप रख सकते हैं अपने डेस्कटॉप। तो वो डिज़ाइन की भी हम बात करेंगे आगे। तो यस, ये एक डिज़ाइन है जिसकी मैं बात कर रहा था अभी। तो अगर कोई केबलिंग में दिक्कत है आपको तो क्या चीज़ें ध्यान रखनी है, दोबारा से फिर रिवाइज करवा रहा हूँ। एक तो आपका जो ये नेटवर्क है, देखो ये जो डिस्टेंस है ये हंड्रेड मीटर तो चल, वो तो खैर एक थ्योरेटिकल है, बट अब मान के चलिए नाइन्टी मीटर से ज़्यादा नहीं होना चाहिए।
85 90 मीटर, उससे ज़्यादा अगर आपका सर्वर जाता है तो आपको एक्स्ट्रा स्विच लगाने पड़ेंगे आगे, छोटे मोटे स्प्लिटर वगैरह कोई, ठीक है। पर इतना नहीं है, हम home network की बात कर रहे हैं यार, देखिए 100 मीटर बहुत होता है, है ना। आप तो एक रूम में और उसी में अपना सेटअप रखना है, तो इतनी तो केबल आपको चाहिएगी भी नहीं होगी, ठीक है। तो इससे आपका इजीली काम चल जाएगा। और ठीक है, फिर हमें इंटरनेट कनेक्शन हार्डवेयर स्पीड की हम अभी बात कर रहे थे कि जैसे अगर आप यहाँ पे ये कनेक्शन लेना है ये वाला, तो इसके लिए तो आपको सिर्फ क्या है, इंटरनेट ही तो चाहिए यहाँ से। तो इंटरनेट की स्पीड आपको कितनी मिलेगी, बीस M B P S, पचास एम बी पी एस, ज़्यादा से ज़्यादा सौ एम बी पी एस, कहने की बात और वो, ठीक है, इतना मिलता नहीं है। तो हंड्रेड एम बी पी एस वाली भी आप लाइन यूज़ करेंगे तब भी आपके लिए इनफ है। स्विचिंग में जब आपको, जैसे यहाँ पे मैं बोलूँ कि मेरे को हाई स्पीड चाहिए, तो ये आप कौन सी रख लो, थाउजेंड एम बी पी एस रख लो, ठीक है। और अगर आपको लगता है कि भाई आप उतना अफोर्ड कर पाते हो तो आप हर जगह क्या कर लीजिए, थाउजेंड एम बी पी एस वाली केबल ले लीजिए। लेकिन उसमें फिर आपको महंगा क्या पड़ेगा, ये स्विच, स्विच पे वन जी बी पी एस के पोर्ट्स लेना मीन्स कि आप कॉस्ट बढ़ा रहे हैं अपनी, ये समझिए, ठीक। तो ये प्रोज एंड कॉन्स हैं हर एक, अ, फ़ायदे और नुकसान के। आप देखिए आपको क्या चाहिए, कि कौन सी ऐसी रिक्वायरमेंट है जिसके बिना आपका काम नहीं चल सकता और कौन से के बिना आपका काम चल सकता है, ठीक है। तो ये सब कुछ हमने डिस्कस किया। पहले हमने लिया एक इंटरनेट, हमने बहुत सारे फैक्टर डिस्कस किए भाई, कॉस्टिंग के आपको देखना है, आपके एरिया में अवेलेबल कौन सा इंटरनेट का कनेक्शन, और आपको फिर वायर्ड के लिए चाहिए या वायरलेस भी चाहिए, आपको सिक्योरिटी कितनी चाहिए है, आपको बैकअप चाहिए कि नहीं, आपको सिंगल इंटरनेट कनेक्शन चाहिए एक से ज़्यादा चाहिए, उसके बेस पे आप एक चूज़ कर लोगे इंटरनेट। और इंटरनेट लेने के बाद आप इससे वायर्ड नेटवर्क भी चला पाएंगे, जैसे इससे स्विच जोड़ा और ये आपका डीएचसीपी का काम कर रहा होगा, ठीक। मैं थोड़ा दूंगा एग्जांपल अभी आपको। और इनको भी आपको I S P, uh, sorry, I P मिलेगी, वायरलेस वाले भी पीसी चला पाएंगे इंटरनेट और आपके वायर्ड वाले भी इंटरनेट चला पाएंगे, ठीक है। तो स्विच से जोड़ेंगे वायर्ड के लिए और वायरलेस तो आपके चल ही रहे होंगे इस तरह से। और ये आपने एक लगाना है इस पे स्विच पे सर्वर। अब इसके लिए आपको सर्वर हार्डवेयर का थोड़ा सा देख लेना पड़ेगा कि भाई कितनी रिक्वायरमेंट है। जैसे मैं बोलूँ मेरा नॉर्मल अगर ये इंटरनल ग्राफिक डिज़ाइन वाला काम है तो वन टी बी आपके लिए काफ़ी है क्या, फोर टी बी। अगर आपको स्टोरेज बहुत ज़्यादा चाहिए फिर तो आपको डेडिकेटेड सर्वर ही बनाना पड़ेगा। लेकिन अगर इतने में आपको काम चल जाएगा, मीन्स आपका जो डेस्कटॉप है नॉर्मल कि वो इसका काम कर पाएगा कि नहीं, तो आप डेस्कटॉप पे भी विंडोज़ सर्वर जो ओएस है आपके network operating system like Windows server 2016 है, 19 है, या फिर आप लिनक्स पे काम करते हैं तो आप लिनक्स का ऑपरेटिंग सिस्टम डाल सकते हैं सर्वर के लिए, लाइक रेड हैट आप डाल सकते हैं, तो वो आप जोड़ सकते हैं यहाँ पे। तो ये सर्वर मैंने सिर्फ पैकेट ट्रेसर के हिसाब से लिया है, ये आपका नॉर्मल डेस्कटॉप भी हो सकता है अगर आपके यूजेज उतने ज़्यादा नहीं है तो। देखिए, लेकिन आपको स्टोरेज बहुत हैवी चाहिए है और लाइक आपकी प्रोसेसिंग आपको बहुत ऑसम वाली चाहिए है, तो आप एक डेडिकेटेड सर्वर भी, आप गूगल पे जाएंगे तो डेल का, एचपी का, आईबीएम का कोई भी सर्वर लिखेंगे, यहाँ पे आपको प्राइसिंग वगैरह सब पता चलेगी। आप देखिए उसको करिए, गूगल करके देखिए, आपको आइडिया लग जाएगा, ठीक। वो सारा कुछ किस पे डिपेंड करता है, ज़्यादातर आपकी रिक्वायरमेंट पे और कॉस्टिंग पे।
तो ये सारा कुछ करना है आपको। तो थोड़ा सा हम पैकेट ट्रेसर पे इसको एक like implementation point of view से देख लेते हैं थोड़ा सा कि काम करता भी है कि नहीं करता है। इधर से आपको मिलेगी पब्लिक आईपी जो आईएसपी वाले कॉन्फ़िगर करके जाएंगे, कोई इशू नहीं है, वो आपको वायर्ड पे भी चला के दिखा के जाएंगे और वायरलेस पे भी। मीन्स आपको यहाँ पे एक लैपटॉप लगाएंगे केबल के साथ, उस पर इंटरनेट चला के दिखाएंगे। ओके, एक मोबाइल फ़ोन आपका कनेक्ट करके देखेंगे या फिर लैपटॉप है आपके पास उसको वायरलेस से कनेक्ट करके दिखाएंगे और वो इंटरनेट चल रहा होगा। ओके, अभी हम देखते हैं कि इंटरनली आपको अगर ज़्यादा डिवाइसेस पे चलाना है इंटरनेट तो आप स्विचेस के थ्रू इस तरह से आप अपने इंटरनेट की बैंडविड्थ को शेयर कर सकते हैं। ठीक है, तो ये जो मैंने बताया था आपका राउटर है, ये डीएचसीपी सर्वर का भी काम आपके लिए कर रहा होगा। तो इसमें अगर आप जाएंगे जीयूआई में तो ये डीएचसीपी का ही सबसे पहला ऑप्शन दिख रहा है। तो बाय डिफॉल्ट आप चेंज मत करिए, 0.0 का नेटवर्क चल रहा होगा। आप इस पीसी पे जाएंगे, आपको कुछ नहीं करना है, पीसी पे जस्ट क्लिक करना है डायनामिक आईपी पे, डेस्कटॉप आईपी और डीएचसीपी, और यहाँ से एक आईपी आपको मिल जाएगी और आप वो यूज़ करना स्टार्ट करिए एंड दैट्स इट. ये तो हुआ पीसी पे। अब फिर आपको लैपटॉप पे चलाना है। लैपटॉप पे आपका वाईफाई कार्ड आता ही है, इन पे भी आप चला सकते हो वायरलेस, अगर आपका वाईफाई कार्ड आपने इसमें लगा रखा है, एक्स्ट्रा आता है, अलग से लगाना पड़ता है। लैपटॉप को पैकेट ट्रेसर में कैसे जोड़े, एक्चुअल में तो देखो जैसे आप यहाँ पे जाएंगे, इस पे क्लिक करेंगे, जैसे मैं आपको यहाँ पे करके दिखाता हूँ, तो इस तरह से आपका वो जो एस एस I D है ना इसकी वाईफाई वाली, वहाँ पे दिखेगी, उस पर कनेक्ट पे क्लिक करेंगे, पासवर्ड डालेंगे और यस आप वो रेडी टू गो है, आप इस पर इंटरनेट चला सकते हैं। पर पैकेट ट्रेसर में थोड़ा सा लोचा है कि इसमें क्या है, लैपटॉप में भी सिर्फ आपका लैन कार्ड ही है, तो इसको क्या करो, बंद, लैन कार्ड हटाओ और मैं क्या करता हूँ, ये वायरलेस कार्ड लगा देता हूँ, वाईफाई कार्ड। तो इसमें एक ही लगा सकते हैं आप पैकेट ट्रेसर में, बट रियल में आपके लैपटॉप में वायर्ड वाला भी हो सकता है, वायरलेस भी। तो यस, इस तरह से आपके डिवाइस पे कनेक्शन आ जाएगा वायरलेस का और यस आपको आईपी मिल जाएगी। तो इस तरह से रहता है जी आपका कनेक्शन इंटरनेट का, इस तरह से आप यूज़ कर पाएंगे। और जब आप बात करेंगे सर्वर की, तो जैसे ही इसको अगर आपको डेडिकेटेड सर्वर बनाना है तो डेस्कटॉप भी हो सकता है, अगेन मैं वही बात कर रहा हूँ। तो इस डेस्कटॉप पे आप क्या करेंगे, विंडोज सर्वर या फिर लिनक्स सर्वर, रेड हैट, वो सब इंस्टॉल करेंगे और इसको जब यहाँ पे कनेक्ट करेंगे तो थोड़ा सा सर्वर के बारे में आपको पढ़ना पड़ेगा। इस पे जो फाइल होंगी वो सारी आप उठा सकते हैं इन वाले पीसीस पे। इसको जो फाइल चाहिए होगी डायरेक्टली यहाँ से उठा लेगा, आपको एक एक करके यहाँ पे कॉपी पेस्ट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो ये तो है जी आपका एक नेटवर्क कैसे आप बना सकते हैं, कैसे आप अपनी फाइल शेयर कर सकते हैं। ये वायर्ड के थ्रू हुआ, कभी हम टाइम मिलेगा तो फाइल शेयरिंग की भी बात करेंगे वायरलेस के थ्रू, ठीक है। तो आई होप इसमें हमने सारा कनेक्शंस की तो बात कर ली है, सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से हमने अभी तक नहीं डिस्कस किया है। तो सिक्योरिटी के लिए क्या है आपका, एक तो वल्नरेबिलिटी, वीकनेस क्या है आपके नेटवर्क में कि आप इंटरनेट का जो कनेक्शन है वो शेयरिंग बेसिस पे यूज कर रहे हैं, आपके नेबर्स को आपका वायरलेस का कनेक्शन दिखेगा। जैसे मैं अगर मेरी बात करूं तो यहाँ पे मेरा ये जो मैं अभी खैर फ़ोन से चला रहा हूँ, मेरे राउटर से नहीं चला रहा हूँ, मैं किसी दूसरी लोकेशन पे बैठे कर रहा हूँ रिकॉर्ड, थोड़ा सा टाइम मिला था बीच में ये, तो सोचा कि चलो फ़ायदा उठाते हैं टाइम का। एनीवे, तो ये जो मेरा अभी एस एस I D मुझे दिख रही है ये पब्लिक है। और वायरलेस नेटवर्क्स की बात क्या होती है कि आपका, आप सिर्फ अकेले नहीं है, मान लो मैं इस घर में बैठा हूँ और मैं इंटरनेट यूज़ कर रहा हूँ तो सिर्फ यहीं पे इसकी कवरेज है, नहीं, जितने मेरे नेबर हाउसेज हैं सबको ये कवरेज मिल रही है। आप जब वायरलेस पढ़ेंगे ना, CCNA wireless अगर आपने पढ़ा है हमारे वाले कोर्स में या किसी भी, भी तो आप देखेंगे कि सबके सब ना उसी ब्रॉडकास्ट डोमेन में है, सबके सब आपके वायरलेस के पैकेट को रिसीव कर सकते हैं। तो आपके लिए बहुत ज़रूरी क्या हो जाता है वहाँ पे उसको पासवर्ड प्रोटेक्टेड करना, ठीक है। तो दूसरा आपका वायर्ड नेटवर्क है, अंदर सॉरी इंटरनेट कनेक्शन और वायरलेस कनेक्शन। तो इंटरनेट कनेक्शन में दिक्कत ज़्यादातर वायरलेस से ही आती है, वायर्ड में तो कोई प्रॉब्लम वाली ऐसी बात नहीं है, अगर आप फिजिकली सिक्योर कर लो तो नो प्रॉब्लम, ठीक है। तो अब वायरलेस के लिए क्या सोल्यूशन है कि आपके जो डिवाइसेज है ना, जैसे राउटर की बात करो, उनके अंदर फायरवॉल आती है, तो वो सारे के सारे अननेसेसरी ट्रैफिक को वैसे ही ब्लॉक करेगा। और दूसरा आप इसके ऊपर सिक्योरिटी आती है, जैसे डब्ल्यू पी ए टू है, ठीक, तो इनके थ्रू आप बहुत हाई एंड इंक्रिप्शन करवा सकते हैं अपने डाटा की। तो जो आपके पासवर्ड्स रहेंगे, जो आपका नॉर्मल डेटा रहेगा, वो सारा क्या है, एनक्रिप्टेड। तो अगर कोई एक्स वाई जेड यूजर जो आपके आसपास है वो रिसीव करता है आपके पैकेट्स को, तो वो गार्बेज होंगे उसके लिए। वाई? क्योंकि वो इनक्रिप्टेड है पैकेट सारे के सारे, ठीक है। और अपने जैसे ये डिवाइसेज हैं, अगर मैं बात करूं तो इनके अंदर भी फायरवॉल आती है। तो आप जाएंगे, ये सारी फायरवॉल इनेबल होनी चाहिए हर एक डिवाइस के अंदर, राइट। हर एक डिवाइस पे एंटी, अब जितना यार आपको अच्छा नेटवर्क चाहिए है उतने ही अच्छे आपको हर जगह क्या करने चाहिए, एंटीवायरस यूज करने चाहिए। अब एंटीवायरस है, विंडोज अपडेट आती रहती है, एंटीवायरस के अपडेट आते रहते हैं, उनको बार बार अपडेट करते रहिए ताकि जीरो डे अटैक और वो सब आप रोक सके, ठीक है। तो यस, ये मैंने बता दिया आपको। और आप इस तरह के केसेस में तो अपनी एस एस I D भी जो ब्रॉडकास्टिंग है ना, जैसे ये सबको दिखती है, आप इसको डिसेबल कर सकते हैं कि ये किसी को भी ना दिखे, तो ये भी एक आ, है जो आप कर सकते हैं। अलग से फायरवॉल खरीदने की ज़रूरत है क्या? जैसे ये cisco की फायरवॉल आती है, अलग से डिवाइस है, हार्डवेयर है जो काफ़ी कॉस्टली आते हैं। इस तरह के केस में आपको यहाँ पे अपने इंटरनल और एक्सटर्नल नेटवर्क के बीच में कोई फायरवॉल नहीं चाहिए, नहीं। इस तरह के केसेस में उतना ज़्यादा ये ओवरकिल है, ज़्यादा बेवजह के एक्सपेंसेस है। आपको चाहिए ऐसा जो आपके कॉर्पोरेट नेटवर्क्स हैं या फिर जो आपके sophisticated legal type of networks हैं, वो हम बात करेंगे अगली वीडियोस में, एक दो नेटवर्क ज़रूर ऐसा देखेंगे। तो यस, सिक्योरिटी के बारे में देखो एक और जो कम लगता है इंपॉर्टेंट, लेकिन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट मेरे हिसाब से, क्योंकि मैंने काफ़ी कुछ देखा है और काफ़ी काम किया इस लाइन में, सोशल इंजीनियरिंग और सबका पता है मुझे। तो यार सोशल इंजीनियरिंग जो एक ये पार्ट है ना, ये जो वर्ड है, इसके बारे में ज़रूर पढ़िएगा थोड़ा सा।
तो अगर कभी टाइम मिला तो मैं ही ज़रूर कोई ना कोई वीडियो बनाऊंगा इसके ऊपर। और ये एक ऐसा मुद्दा है, ऐसी टॉपिक है कि चाहे कोई फार्मर हो, कोई किसान जो मोबाइल यूज़ करता है, और कोई स्टूडेंट जो मोबाइल यूज़ करता है, कोई प्रोफेशनल है जो नॉन टेक्निकल है, सबको पता रहना चाहिए इसका। सोशल इंजीनियरिंग, फिशिंग क्या है, आपकी स्पैम क्या है, कैसे मेल्स के थ्रू, कैसे कॉल्स के थ्रू, एसएमएस के थ्रू आपको हैक किया जा सकता है। तो ये सब चीज़ें जो आपके एम्प्लॉयज़ है ना, उनको ज़रूर ट्रेनिंग देनी है आपने, ठीक है। आपको भी अगर नहीं है, जैसे आप कोई ऐसा बंदा देख रहा है ये वाली वीडियो जिसको अपना कैफ़े का नेटवर्क बनाना है, मान लीजिए कोई ऐसा ही घर का कोई ऐसा नेटवर्क बनाना है, उसको खुद नहीं ज़्यादा पता है, तो आप थोड़ा पैसा लगाएंगे ना तो वो इन्वेस्टमेंट है आपका। सीखिए सिक्योरिटी के बारे में, लॉन्ग रन में बहुत हेल्प करता है। अपने एम्प्लॉयज़ को भी बताइए, साथियों को भी बताइए कि भाई इस, इस तरह से कोई बेवजह की मेल आती है जो आपको लगता है कि नहीं आपके लिए है ही नहीं, तो उसको डिलीट करिए डायरेक्ट। कोई किसी भी लिंक पे क्लिक मत करिए। किसी को मोबाइल पे, एसएमएस पे अपने सिम कार्ड की इन्फॉर्मेशन, अपने ओटीपी, अपने लाइक कार्ड की इन्फॉर्मेशन, किसी भी तरह की, इवन कि अपना किसी को डेट ऑफ बर्थ तक मत बताइए, कुछ भी मत बताइए, ठीक है, जिस पे आप ट्रस्ट नहीं करते, ठीक है। तो yes, this is the way कि आप बहुत लॉन्ग रन तक अपने नेटवर्क्स को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। और नेटवर्किंग में हमेशा याद रखिए यार, जो इंटरनल अटैक्स होते हैं ना वो बहुत कम होते हैं। ये जो सोशल इंजीनियरिंग, जो लोगों के थ्रू हम ट्रस्ट फैक्टर और जो इमोशनल एक ब्लैकमेलिंग, वो थोड़ा उस तरह की चीज़ें रहती है ना, इनसे ज़्यादा हैक होते हैं नेटवर्क, हमेशा याद रखिए। अदरवाइज तो फिजिकल सिक्योरिटी तो क्या है, ये आपका सर्वर रूम है, यहाँ पे किसी को आना पड़ेगा फिजिकली, केबल निकालनी है, लगानी है, पेन ड्राइव लगाना है, किसी को बैक रूट किट लगानी है, तो अलग चीज़ें हैं। सबसे पहला तो ये आता है ना, यहाँ तक वो पहुँचा कैसे, समझिए। तो इसीलिए ज़्यादातर वायर्ड नेटवर्क तो हैक होने के चांसेस ही नहीं होते। वायरलेस में यहाँ है, उसके लिए भी हम बातें करेंगे। और वायरलेस सिक्योरिटी की भी हमने किया था CCNA में, बहुत अच्छे से सिक्योरिटी वाले पार्ट में हमने डिस्कस की थी बहुत सारी चीज़ें। तो अगर आपको और डिटेल में जानना है तो वो देखिए सेक्शन जो CCNA का सिक्योरिटी वाला है। तो आई होप ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव थी आप लोगों के लिए। और यस, जैसा कि मैंने कहा था, इसमें मैं configuration और वो सब ज़्यादा नहीं करने वाला, क्योंकि इसमें ऐसा कोई configuration वाला पार्ट चाहिए ही नहीं है आपको। इंटरनेट कनेक्शन चाहिए वो आईएसपी वाले देके जाएंगे। आपको नेटवर्क लगाना है तो एक स्विच लेना है छोटा मोटा, मार्केट से कोई भी खरीद लीजिए, बारह पोर्ट सोलह पोर्ट का। मैनेजेबल स्विच हो वो भी ज़रूरी नहीं है, पर आप बहुत अच्छा नेटवर्क बनाना चाहते हैं cisco के मैनेजेबल स्विचेज खरीद सकते हैं, नो प्रॉब्लम। थोड़ा सा महंगा पड़ेगा पर बहुत अच्छी लाइफ रहेगी, मैनेज कर पाएंगे बहुत अच्छे से। आगे कभी अपना नेटवर्क स्केल करना चाहेंगे ना, बड़ा करना चाहेंगे, तो वो तब भी काम ही आएगा आपको। ऐसा नहीं है कि उसका कोई नुकसान है या फिर वो पाँच चार साल में ख़राब हो जाएगा, नहीं। तो उसमें VLAN, traffic management, traffic isolation, वो सब आप आगे कर पाएंगे। तो ये कुछ बातें थी, आई होप कि मैंने कवर कर दिया है सब कुछ। अगर फिर भी कुछ रहता है मिस तो या तो मैं कमेंट्स में आप पूछ लीजिए, मैं बता दूंगा, या फिर मेल करिए मुझे आप network nuggets for you at the rate Gmail dot com पे। नहीं तो फिर हो सकता है कोई सेपरेट वीडियो में ही मैं बात करूं किसी आ, अलग, जैसे मैं सेकंड और थर्ड वीडियो बनाऊंगा इस सीरीज़ की, तो अगर कुछ छूट गया हो मुझसे तो प्लीज़ कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। और ये भी बताइएगा कि कैसा लगा ये वाला जो वीडियो में हमने काम किया है। तो थोड़ा ट्राई किया मैंने कुछ अलग कर पाऊँ आप लोगों के लिए, I don't know कर पाया कि नहीं, वो तो आप ही बताएंगे। सो यस, मिलते हैं अगली वीडियो में, और तब तक के लिए सीखते रहिए, सिखाते रहिए और मस्त रहिए। Bye and take care.